The election commission of India के द्वारा बीच में एक अपडेट आया हुआ था कि अगर आप भी अपने वोटर आईडी कार्ड को ई पिक यानी कि ई पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपके वोटर आईडी कार्ड में एक जो है यूनिक मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए, तभी जो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब ऐसे में काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके वोटर आईडी कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है। कुछ लोगों के वोटर आईडी कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक भी है तो यूनिक नहीं है, वो नंबर जो है कई सारे वोटर लिस्ट में यहाँ पे लिंक है। ऐसे में दोस्तों आज की इस वीडियो में एक नया तरीका बताएंगे जिसके माध्यम से आप अपने वोटर आईडी कार्ड में एक यूनिक मोबाइल नंबर और यूनिक ईमेल आईडी रजिस्टर कर पाएंगे और अपने वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड भी कर पाएंगे।
सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में N V S P dot in type करेंगे। यहाँ पे एक लिंक दिया गया है, इस लिंक पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है लॉगिन या फिर रजिस्टर करना होगा। अगर आपने यहाँ पे आईडी बनाया हुआ है तो उसी आईडी से आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, बट आपके पास आईडी नहीं है तो साइन अप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालेंगे, कैप्चा डालेंगे, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जिसको डालकर वेरीफाई करेंगे। उसके बाद अपने नाम, वोटर आईडी कार्ड का डिटेल्स डालकर एक पासवर्ड सेट करके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप उसके लिए यहाँ पे आना होगा, लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया हुआ है वो आपका यूज़र नेम है, पासवर्ड आपने जो भी बनाया हुआ है उस पासवर्ड को डालेंगे, कैप्चा को डालकर यहाँ पे वेरीफाई करेंगे और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद इस तरह से आपके सामने डैशबोर्ड आएगा। अगर आपका नाम लिख रहा है इसका मतलब ये है कि आप यहाँ पे लॉगिन कर लिए हैं। अब यहाँ पे फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, form 8 के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए, अगर आप खुद के वोटर आईडी कार्ड में mobile number, email ID update करना चाहते हैं तो सेल्फ पर टिक करेंगे, या फिर अदर किसी का करना चाहते हैं तो अदर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो उसका जो ईपिक नंबर यहाँ पे डालना होगा। सेल्फ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपके मतलब रजिस्ट्रेशन करते समय आपने वोटर आईडी कार्ड नंबर दिया हुआ है ऑटोमेटिक यहाँ पे ले लेगा। तो चलिए हम सेल्फ में ही करना चाहते हैं तो यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा वेट करने के बाद यहाँ पे पूछेगा कि आप जो है form 8 से क्या करना चाहते हैं, अपने जो वोटर आईडी कार्ड है उसको कहीं शिफ्टिंग करना चाहते हैं, उसमें किसी प्रकार का जो है करेक्शन करना चाहते हैं, या फिर रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं, या फिर जो भी पर्सन डिसेबिलिटी है उसका कोई मेकिंग का रिक्वेस्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको correction of entire in existing electoral roll के ऑप्शन पर टिक करने हैं, ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से यहाँ पे यस करने हैं। अब यहाँ पे देखेंगे कि आपके सामने जो एक फॉर्म खुलेगा, इस फॉर्म को आप किसी भी लैंग्वेज में कर सकते हैं, जो भी लैंग्वेज यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे कि चलिए हम इसको इंग्लिश में ही रहने देते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सारा जानकारी आपसे पूछा जाता है, तो आप यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे आपका नाम और यहाँ पे ईपिक नंबर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आधार डिटेल्स आप देना चाहते हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे, नहीं देना चाहते हैं तो आप इसको छोड़ देंगे। तो बेसिकली आपको यहाँ पे छोड़ ही देना है क्योंकि आधार ऑप्शन आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो आधार लिंक होने में जो यहाँ पे समय लग रहा है। अब यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर आप खुद का देना चाहते हैं कि फादर का देना चाहते हैं बताएंगे, तो हम सेल्फ का देना चाहते हैं तो सेल्फ का यहाँ पे देखिए दूसरा कोई मोबाइल नंबर यहाँ पे लिंक है तो इसको आप यहाँ से हटा देंगे और अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे। ईमेल आईडी आप सेल्फ का देना चाहते हैं या फिर मदर फादर का देना चाहते हैं तो हम सेल्फ का देना चाहते हैं तो सेल्फ का यहाँ पे टिक करेंगे और यहाँ पे ईमेल आईडी भी लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे हमने जो है correction entire in existing electoral roll select किया हुआ है। तो अब पूछ रहा है कि आप जो है अपने वोटर आईडी कार्ड में क्या करेक्शन करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप name, gender, date of birth, relation type, relative name, address, mobile number, photo, जो भी आप करना चाहते हैं उस पर टिक करेंगे। जैसे कि मुझे मोबाइल नंबर यहाँ पे अपडेट करने हैं तो मोबाइल नंबर मैं यहाँ पे टिक करूँगा तो बोलेगा कि अपना मोबाइल नंबर दीजिए। अब जो भी मोबाइल नंबर आप अपने वोटर आईडी कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हैं उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे आपको टाइप करने हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने हैं। जैसे ही नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका डेट ले लेगा। यहाँ पे आपको प्लेस लिखना है कि आप इस फॉर्म को कहाँ से फिल कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको इस कैप्चा को भरना होगा और कुछ यहाँ पे जानकारी दिया गया है जिसको आपको एक्सेप्ट करने होंगे, ठीक है। तो चलिए हम कैप्चा को भरते हैं और उसके बाद यहाँ पे प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपने जो भी जानकारी यहाँ पे फिल किया होगा वो सभी जानकारी आपके सामने इस तरह से इंटरफेस हो जाएगा, शो हो जाएगा, जैसे कि आपका ईमेल आईडी। साथ ही साथ यहाँ पे नीचे आएंगे तो जो भी आपने मोबाइल नंबर वगैरह वगैरह दिया हुआ है वो भी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यही मोबाइल नंबर आपका लिंक होने वाला है। अब यहाँ पे क्या करना है कि मान लीजिए यहाँ पे कुछ और भी जानकारी है जिसको आपको देखना है। अगर कुछ लगता है कि यहाँ पे कुछ गलत है तो कीप एडिटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करके आप इसको एडिट कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि नहीं, जो भी हमने जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है वो सभी जानकारी सही है, तो आपको जो है सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने हैं। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो पूछेगा ही क्या सच में इस फॉर्म को आप सबमिट करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे यस करने हैं। अब जैसे ही यस करेंगे तो आपको जो है इस तरह से एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाएगा जिससे आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक आपको रिसिप्ट मिल रहा मिलेगा, इसको यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है और आपके मोबाइल नंबर पर भी मैसेज सेंड कर दिया जाता है। अब यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करने हैं। यहाँ पे रेफरेंस नंबर है तो उससे भी आप ट्रैक कर सकते हैं, डिटेल्स के माध्यम से आप ट्रैक कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से भी आप यहाँ पे एप्लीकेशन ट्रैक कर सकते हैं। चलिए मेरे पास रेफरेंस नंबर है तो रेफरेंस नंबर को यहाँ पे डालेंगे, सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पे बता देगा कि आपने जो है फॉर्म को सबमिट कर दिया है अठारह ग्यारह दो हज़ार बाईस को और आपने जो है form 8 सबमिट किया हुआ है और आपका रेफरेंस नंबर ये है। यहाँ पे एक कॉर्नर दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है स्टेटस बताएगा कि आपने जो है फिलहाल यहाँ पे फॉर्म को सबमिट किया हुआ है। उसके बाद बी एल ओ इसको असाइन करेगा, उसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन होगा, हियरिंग शेड्यूल होगा जिसमें आपको जो है आपका जो भी ई आर ओ ऑफिस होता है वहाँ पे बुलाया भी जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे जो भी हियरिंग सबमिटेड करेंगे आप तो उसको शेड्यूल किया जाएगा, आपका ईपिक जनरेट होगा। उसके बाद आपका जो ईपिक है यानी कि वोटर आईडी कार्ड है उसको जनरेट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अभी हमने इसको पहली बार जो है यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है। अब जैसे ही इसके रिगार्डिंग हमें कुछ एक्सपीरियंस मिलता है तो उसके बिहाफ पे आपको बताएंगे कि यहाँ पे आपको हियरिंग करना है कि नहीं करना है। आपको ई आर ओ ऑफिस जो कि आपके ब्लॉक में होता है, मतदाता कार्यालय, वहाँ पे जाना होते हैं कि नहीं होते हैं। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेट हो जाने के बाद यहाँ पे आके डाउनलोड ईपिक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा, जो भी आपने यूजर आईडी बनाया है यहाँ से लॉगिन करिए या फिर वहाँ से लॉगिन करिए, कोई भी मतलब नहीं है। तो लॉगिन कर लेते हैं। तो जैसे ही लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड का ऑप्शन आएगा। इसका मतलब ये है कि आपने जो यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। ईपिक डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है दो ऑप्शन आएगा, ईपिक नंबर का, फॉर्म रेफरेंस नंबर का। तो अगर आपके पास रेफरेंस नंबर है उससे भी आप अपने ईपिक को डाउनलोड कर सकते हैं और ईपिक नंबर है तो उससे भी कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ बताया जा रहा है कि आपका वोटर आईडी कार्ड कभी का बना हो बट उसमें एक यूनिक मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, आप अपने वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे अपना ईपिक नंबर डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना राज्य को सिलेक्ट करते हैं, सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। सकते हैं कि हमारा जो जानकारी तो यहाँ पे खुल के आ रहा है, बट यहाँ पे बताया जा रहा है कि वो register mobile number is not unique in roll. E EPIC download facility is only available with unique register mobile number. The facility to update your mobile number is available in form eight. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ मेंशन किया गया है कि form 8 भर के जो है आप अपना यूनिक मोबाइल नंबर रजिस्टर कर सकते हैं। आपके वोटर आईडी कार्ड में यूनिक मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है, आप इस पीडीएफ को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं।
तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, जस्ट मैं भी एक्सपीरियंस ही कर रहा हूँ क्योंकि नया पोर्टल है। अभी यहाँ पे ई आर ऑफिस बुलाया जा रहा है कि नहीं जा रहा है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे अप्रूव हो जा रहा है। जैसे ही मेरा हो जाता है तो आपको हम एक अपडेट दे देंगे, बता देंगे किस तरह से अपडेट हुआ है, मुझे जाना पड़ा है कि नहीं जाना पड़ा है, और, और साथ ही साथ उसको डाउनलोड भी करके दिखा देंगे किस तरह से आप डाउनलोड कर सकेंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। इसका जो पार्ट टू वीडियो है जल्द आने वाला है, तो प्लीज़ उस वीडियो का वेट करिएगा।